मतलब इन लोगों को पहचानने के तीन ऐसे तरीके जिससे कि आप पता कर पाएंगे कि आपके साथ कोई विश्वासघात तो नहीं कर रहा। और इसमें से जो पहला तरीका है उसके लिए आपको अपना नहीं अपने सामने वाले का हाथ देखना है। मतलब जिस पे आपको थोड़ा सा भी डाउट है या फिर थोड़ा सा भी आपको शंका लग रही है कि हाँ ये बंदा मेरे साथ कुछ ना कुछ धोखा कर सकता है, तो उसके बुध पर्वत पे आपको देखना है जो बनता है आपकी छोटी उंगली के नीचे। अब यहाँ पे आपको इस प्रकार से रेखाएं देखने को मिलेंगी और जितनी ज़्यादा ये रेखाएं होंगी, ये मान के चलिए कि चार से अगर ज़्यादा रेखाएं बनी हुई हैं बुध पर्वत के ऊपर, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं बहुत ज़्यादा इच्छाएं रखते हैं और अपनी इच्छाएं आपसे पूरी करवाते रहेंगे। एक इच्छा पूरी हुई नहीं कि दूसरी डिमांड कर दी और आप बस उनकी डिमांड पूरी ही करते रह जाते हैं। कहने का भाव ये है कि आप तो उनकी इच्छा पूरी करते रहेंगे करते रहेंगे, पर जब आपकी बारी आएगी, जब आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो ये अपने हाथ खड़े कर देंगे या फिर ये कहेंगे कि हम अवेलेबल नहीं हैं, या फिर अभी काम हो नहीं पाएगा, या फिर समय पे आपका साथ नहीं देंगे। अब यहाँ पे एक और फैक्ट बताते हैं कि अगर उनके बुध पर्वत पे आपको उनका ही बुध पर्वत देखना है जिन पे आपको डाउट है, तो यहाँ पे अगर उनके बुध पर्वत पे इस प्रकार से रेखाएं हैं, मतलब शुरू तो एक साथ हुई थी पर ख़त्म अलग-अलग तरीके से हो रही है, मतलब अलग-अलग डायरेक्शन में। तो दोस्तों अगर ऐसी रेखा बनी हुई है दो मुखी टाइप, तो ये फैक्ट स्पेशली उनके लिए है जो कि शादीशुदा हैं या फिर रिलेशन में हैं। देखने को मिलता है कि ऐसे जो लोग होते हैं ये शादी से पहले भी और शादी के बाद भी अफेयर रखते हैं। शादी से पहले भी एक से ज़्यादा पार्टनर होंगे और शादी होने के बाद भी extra marital अफेयर हो सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको संभल के आगे कदम बढ़ाना है, वरना ये ना हो कि जब तक आपको समझ आए तब तक देरी हो चुकी हो। तो आपके बुध पर्वत पे कितनी रेखाएं बन रही हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे संकेत की ओर, जिसके लिए आपको उंगलियां देखनी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो उंगलियां हैं आप देखेंगे कि एक तो बीच वाला पर्व होता है इस प्रकार से और एक ऊपर वाला पर्व होता है, पर इस बीच में अगर और भी रेखाएं बनी हुई हैं, मतलब इस प्रकार, मतलब इन दो पर्वों के अलावा तीसरा या चौथा पर्व बना हुआ है, क्योंकि किसी किसी के उंगलियों के बीच में और भी एक्स्ट्रा लाइंस बनी होती हैं, किसी किसी के और बीच बीच में भी बनी होंगी। तो जितनी ज़्यादा रेखाएं होंगी उतना ही ज़्यादा आपके चांसेस बढ़ जाएंगे धोखाधड़ी होने के। और ज़्यादातर देखने को मिलता है कि ऐसे लोग जो हैं pyaar me dhokha खाते हैं, क्योंकि ऐसे लोगों का जो रिलेशन है लंबे समय के लिए टिक नहीं पाता है।
या फिर देखने को मिलता है कि लव मैरिज के चांस कम और अरेंज मैरिज के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि ये तो बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे। कहने का भाव ये है कि ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं अपने रिश्ते को बचाने के लिए, रिलेशनशिप में बहुत एफर्ट लगाते हैं, टाइम देते हैं, पर वो रिश्ता टिक नहीं पाता है। या फिर कहने का भाव ये है कि यहाँ पे प्यार की कहानी अधूरी रह जाती है। और ऐसे व्यक्ति जो हैं दूसरे का, सामने वाले का करैक्टर पहचानने में बहुत ज़्यादा मतलब ढील रखते हैं और ये भी देखने को मिलता है कि करैक्टर पहचान नहीं पाते हैं और समय आने पे इनके साथ धोखा हो जाता है, क्योंकि सामने वाला अंदर ही अंदर इनके साथ खेल खेल रहा होता है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जितना हो सके परख के, देख परख के हाथ आगे बढ़ाइएगा दोस्ती का, वरना दोस्तों ये ना हो कि ये जो बीच में पर्व बने हुए हैं, रेखाएं बनी हुई हैं आपके उंगली के, ये अपना असर दिखाएं और आपके साथ कहीं ना कहीं फ्रॉड हो सकता है। इसके बाद आता है विश्वासघात का तीसरा संकेत, और ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब उसे जानने से पहले अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और ट्विटर अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट से फॉलो कीजिए, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना सूर्य पर्वत देखना है और सूर्य पर्वत पे अगर इस प्रकार से रेखा बनी हुई है, मतलब कि नीचे की ओर उसका मुख खुला हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको संभल के आगे कदम बढ़ाना है, क्योंकि आपके साथ कोई ना कोई चीटिंग कर सकता है। अब आप तो हर किसी की हेल्प के लिए खड़े रहेंगे, जब किसी को मदद चाहिए तो आप सहायता कर देते हैं, पर जब आपको ज़रूरत होती है तो आपके साथ कोई खड़ा ही नहीं होता है। और जिस पे आपको सबसे ज़्यादा विश्वास होगा कि नहीं भाई ये तो मेरे साथ खड़ा है, हो सकता है कि समय आने पे वही आपको पीठ पीछे धोखा दे दे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपके साथ विश्वासघात हो सकता है। तो यहाँ पे स्पेशली देखने को मिलता है कि लव लाइफ में ऐसे लोग बहुत धोखा खाते हैं और लव लाइफ में थोड़े से कच्चे भी होते हैं। तो इस कंडीशन में आपको संभल के आगे कदम बढ़ाना पड़ेगा। हाँ, किसी किसी के सूर्य पर्वत पे ये रेखा उल्टी डायरेक्शन में भी खुली होती है, मतलब कि ऊपर की ओर इस प्रकार से दो मुखी होगी, तो ये पॉजिटिव साइन है, ये आपके जीवन में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा देता है करियर में आगे बढ़ के सफलता हासिल करने के लिए। पर अगर नीचे की ओर है दोस्तों, सारी बातें उल्टी हो जाती हैं और आपके साथ ऐसी कंडीशन बनती है जो आपने कभी सोची भी नहीं होगी। और एक बात का ध्यान और रखना है, और ज़्यादातर देखने को भी मिलता है जिनके इस प्रकार से दो मुखी रेखा नीचे की ओर खुली होती है, उनके गुरु पर्वत के ऊपर, मतलब जो इंडेक्स फिंगर के नीचे बनता है, इसके ऊपर इस प्रकार से दो से तीन रेखाएं बनी होंगी। अगर दो से तीन रेखाएं बनी हुई हैं और साथ ही साथ ये दो मुखी रेखा बनी हुई है, तो देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं दुश्मन जल्दी बना लेते हैं, मतलब ऐसे लोग विरोधी ज़्यादा बनाते हैं, क्योंकि इनका जो स्वभाव है अग्रेसिव होता है, गुस्से वाला होता है।
नेचर ही कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिसकी वजह से लोग इनसे मतलब गुस्सा हो जाते हैं या फिर इनसे नाराज़ हो जाते हैं और आगे जाके जब इनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी किसी की तो शायद इनके साथ कोई खड़ा ना हो पाए। कहने का भाव ये है कि आपका स्वभाव अगर आपने अभी से कंट्रोल नहीं किया तो दोस्तों हो सकता है कि आने वाले समय में आपका ये स्वभाव ही आपके किसी भी कार्य में अड़चन बन सकता है, क्योंकि ऐसे लोगों का जो फ्रेंड सर्कल है बहुत छोटा रहता है और जब किसी कार्य को आ, मतलब किसी कार्य के बारे में रिसर्च करनी है तब तो इनके पास कॉन्टैक्ट बेस कम होने की वजह से ये उसके बारे में प्रॉपर तरीके से जान नहीं पाते हैं और सफलता मिलने में और भी ज़्यादा समय लग जाता है। तो आपको यह रिकमेंड करेंगे कि अपने मन को शांत रखिए और संभल के आगे कदम बढ़ाइए, क्योंकि आसपास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका आपको पता नहीं है पर आपके साथ वो विश्वासघात कर सकते हैं या पीठ पीछे धोखा दे सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, देखने को मिलता है कि कई बार आप किसी को पैसे दे देते हैं क्योंकि आप किसी की मदद करना चाहते हैं, पर लोग आपसे पैसा लेने के बाद या तो आपको समय पर लौटाएंगे नहीं या फिर मुकर जाते हैं और आपको जब सबसे ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होगी तब आपके पास पैसा होगा ही नहीं और जब आप किसी से मांगेंगे जो कि आपने ही दिए थे तो आपको समय पे मिलेंगे नहीं। और कई बार तो देखने को मिलता है कि सच में आपको पैसे की ज़रूरत है, आपने किसी को दिए नहीं है, बस आपको किसी से उधार चाहिए, आपको समय पे कोई उधार तक भी नहीं देता है, जबकि आपने समय आने पे उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प की थी, बार बार हेल्प की थी। तो इस तरीके से भी आप पहचान पाएंगे कि आपके साथ कौन खड़ा है और आपके पीठ पीछे धोखा कौन देगा। और हाँ दोस्तों, एक ज़रूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि ये जो दो संकेत आपको बताए, ये तो आपको अपने हाथ में देखने हैं और ये जो सबसे पहला संकेत बताया था, ये संकेत आपको अपने सामने वाले में देखना है, मतलब जिस पे आपको डाउट है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब इन तीनों में से कौन सा संकेत आप देखने वाले हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इस video के related मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पर एक जरूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि palmistry 100% एक्यूरेट नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको इसमें विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर ये video पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट video में। नमस्कार।